विलास पासवान अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। चिराग पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। चिराग पासवान जिंदाबाद।
नालंदा जिले के नूरसराय प्रखंड के सरदार पटेल स्टेडियम में 23 दिसंबर को लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के द्वारा जनसंवाद कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इस कार्यक्रम में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जनसंवाद जनसभा को संबोधित करेंगे। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के उद्देश्य से लोक जनशक्ति पार्टी के प्रदेश महासचिव रामकेश्वर प्रसाद उर्फ पप्पू और जिलाध्यक्ष सत्येंद्र मुकुट लगातार नालंदा जिले में घूम घूम कर लोगों को इस जनसंवाद में शिरकत करने के लिए निमंत्रण दे रहे हैं। इस दौरान लोजपा नेता रामकेश्वर प्रसाद ने कहा कि बिहारियों के चेहरे पर से गायब मुस्कान को चिराग पासवान ने वापस लाने का बीड़ा उठाया है। बिहार की आवाम चिराग पासवान की ओर टकटकी लगाकर आशा भरी निगाहों से देख रही है। बिहार में लचर शिक्षा व स्वास्थ्य व्यवस्था और कुव्यवस्था को दूर करने को लेकर चिराग पासवान ने बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट कार्यक्रम के तहत लोगों को इस अभियान से जोड़ने का काम कर रहे हैं ताकि लोगों को उनका हक मिल सके।
हाँ भैया, जनसंवाद कार्यक्रम रखा गया है, कब है और कौन आ रहा है?
जनसंवाद कार्यक्रम नूरसराय चंडासी सरदार पटेल स्टेडियम में रखा गया है। 23 दिसंबर को दिन शनिवार लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री चिराग पासवान जी आ रहे हैं। इस जनसंवाद कार्यक्रम को लेकर के हम लोग तमाम प्रखंडों में दौरा कर रहे हैं। जिले के विभिन्न गांवों से यहाँ लाखों की संख्या में लोग आकर के श्री चिराग पासवान जी को सुनेंगे। इस कार्यक्रम को लेकर के जनता में काफ़ी उत्साह और उमंग है। चिराग पासवान जी को सुनने के लिए लोग व्याकुल हैं, क्योंकि कारण है कि आज बिहार सरकार दिशाहीन हो चुकी है, बिहार पटरी से उतर चुका है, बिहार में शिक्षा बदहाल है, यहाँ स्वास्थ्य सेवा चरमरा गया है, रोजगार का कोई साधन नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से जनता मुख्य रूप से ऊब चुकी है। अब हर हाल में यहाँ की जनता परिवर्तन चाहती है, बदलाव चाहती है। बिहार में कैसे अमन चैन का माहौल कायम हो, इसके लिए लोग चिराग पासवान जी की ओर देख रहे हैं। सभी को इच्छा है कि बिहार की कुर्सी पर श्री चिराग पासवान जी के जी आसीन होकर के बिहारियों के चेहरे से जो आज मुस्कान छिन गया है, यहाँ की जनता जो त्राहिमाम कर चुक कर रही है, उससे निजात पाने के लिए चिराग पासवान जी गद्दी पर बैठे हैं और बिहार का जो उनका संकल्प है, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, बिहारियों को कैसे लाभ मिले, बिहार कैसे अव्वल राज्य की श्रेणी में आए और उन्होंने जो बीड़ा उठाया है जो बिहार वासियों के लिए, उसको संकल्प को पूरा करें।
नहीं रहबे तो केकर में रहबे?
लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय चिराग पासवान साहब हमारे नूरसराय प्रखंड में सरदार पटेल स्टेडियम में तेईस तारीख को दिन शनिवार को आ रहे हैं। इनकी तैयारी के लिए हम लोगों ने जो नालंदा जिला में दस सौ चौवन गांव है, सभी गांव से सभी लोग बढ़ चढ़कर मैं आपके माध्यम से सभी जगह मैसेज निमंत्रण भेज रहा हूं और सभी से आग्रह कर रहा हूं कि तेईस तारीख को अपने नेता, अपने समर्थक के साथ सभी लोग तेईस तारीख को चिराग पासवान के आकर दबे कुचले वंचितों के एक आवाज़ बनेंगे। सभी गरीब, मजदूर, किसान, विद्वान, पहलवान सभी का एक आवाज़ बनेंगे। यहाँ से जनसंवाद करेंगे।